इस वीडियो में NCERT tenth class math exercise 3.2 का एक ऐसा प्रश्न हम लोग करने जा रहे हैं जो बोर्ड की परीक्षा में 5 अंक फिक्स रहता है। मेहनत तो बहुत ही कम है इसमें, किंतु बहुत ही अधिक मार्क्स इस प्रश्न में आपको मिलता है 5 अंक। तो आइए इस वीडियो में यही देखेंगे कि किसी भी इक्वेशन को ग्राफीय विधि से कैसे हल किया जाता है। और ये एक्सरसाइज 3.2 के पहला का पहला प्रश्न है। अगर आप एक प्रश्न समझ लेते हैं, इसका इक्वेशन निकालना, इक्वेशन के बिंदु निकालना और ग्राफ खींचना, तो आपको परीक्षा में 5 अंक आज से ही फिक्स हो गया। और ये बहुत ही आसान है। चलिए आइए प्रारंभ करते हैं। देखिए प्रश्न दिया हुआ है, कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की प्रतियोगिता में भाग लिया। लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक है। यहाँ दो सिचुएशन दिया है, तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों तथा लड़कियों की संख्या ग्राफीय विधि से निकालें। सबसे ऊपर लिखा हुआ है ग्राफीय विधि से। तो यहाँ पर सबसे पहले हम दो इक्वेशन प्राप्त करेंगे, जैसा कि पहले के एक्सरसाइज में हम लोग कर चुके हैं। यहाँ लिखेंगे, मान लिया कि लड़कियों की संख्या x तथा लड़कों की संख्या y है। अब प्रश्न के पहले शर्त से, तो पहले शर्तानुसार कह रहा है कि लड़के लड़कियां कितने हैं, 10 हैं। तो लड़कों को हम लोग y माने हैं, लड़कियों को x, तो x प्लस y बराबर 10, ये हो गया समीकरण 1। और दूसरे शर्तानुसार, दूसरे शर्त में कह रहा है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक है। लड़कियों की संख्या को हम माने हैं x बराबर लड़कों की संख्या को y और 4 इससे अधिक। स्पष्ट है, y को इस साइड लाएंगे तो x माइनस वाई बराबर 4, ये हो गया यहाँ समीकरण। तो यहाँ पर ये दो समीकरण हम लोगों को प्राप्त हो गया, x प्लस वाई बराबर 10 और x माइनस वाई बराबर 4। यहाँ पर ये दो समीकरण हम लोगों का हो गया। पहले समीकरण के लिए दो बिंदु निकालेंगे, तो यहाँ पर x प्लस वाई बराबर 10, ये है पहला समीकरण, लिख देंगे पहले समीकरण में। तो यहाँ जब x बराबर 2 रखते हैं, जब x बराबर 2, तो यहाँ पर 2 पुट करेंगे, 2 प्लस वाई बराबर 10, तो y इधर रह जाएगा 10 घटाओ 2, तो y बराबर क्या हो जाएगा 8, ये हो जाएगा 8।
अब जब x बराबर, इस बार x बराबर चार रख लेते हैं तो चार, तो यहां पर चार पुट करेंगे तो चार प्लस y बराबर दस, यहाँ y बराबर ये दस है और ये उधर जाएगा माइनस चार, y बराबर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो यहाँ एक डाटा बनाएंगे, सारणी बनाएंगे यहाँ पर, और कम से कम दो बिंदु लिखना होता है क्योंकि हम जानते हैं कि कोई भी रेखा दो बिंदु से खींची जा सकती है। तो यहाँ ध्यान दीजिए, इसमें x और इसमें y, प्रत्येक समीकरण के लिए आपको करना है। यहाँ पर, यहाँ है x बराबर दो तो y बराबर मिला है कितना, आठ, तो x बराबर दो y बराबर आठ। यहाँ जब x बराबर चार रखते हैं तो y बराबर आता है छः, x बराबर चार तो y बराबर कितना आ गया, छः आ गया। स्पष्ट है। तो ये एक समीकरण के लिए हो गया। किस समीकरण के लिए, ये x प्लस वाई बराबर दस के लिए। अब दूसरे समीकरण के लिए भी इसी तरह से दो बिंदु ज्ञात करेंगे, इसके बाद ग्राफ खींचेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, बड़ा ही आसान मैटर है। अब दूसरा समीकरण का हम काम करेंगे, दो हल इससे भी प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर x माइनस वाई बराबर चार, समीकरण दो है में, इसमें तो जब देखिए x का मान रखेंगे तो y मिलेगा और y का मान रखेंगे तो x मिलेगा। अपनी सुविधा के अनुसार हम किसी को भी मान रख सकते हैं, एक का और दूसरे का मान प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ हमें सुविधा होती है कि हम y का मान रखें। तो जब y बराबर एक तो x घटाओ y के जगह पर एक पुट करेंगे तो हो जाएगा चार। तो यहाँ हो जाएगा x बराबर चार जोड़ एक, ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा पाँच। तो यहाँ y बराबर एक रखने पर x बराबर पाँच आता है। यहाँ y बराबर एक रखने पर x बराबर पाँच आता है। ये दूसरा के लिए है, ठीक है। अब एक और बिंदु निकाल लेंगे। जब y बराबर माइनस दो रख देते हैं, y बराबर माइनस दो, तो यहां पुट करेंगे, यहां है x माइनस माइनस दो, y के जगह पर माइनस दो बराबर चार, ये चार। अब हो जाएगा x प्लस दो माइनस माइनस प्लस बराबर चार, यहाँ हो जाएगा x बराबर चार घटाओ दो, ये दो उधर जाएगा तो x बराबर दो। यहाँ हम देख रहे हैं कि जब y बराबर माइनस दो रखते हैं, अर्थात y बराबर माइनस दो रखते हैं तो x बराबर दो आता है।
इतना आप लोग कर लेंगे क्योंकि नाइन्थ में भी इस तरह का प्रश्न हम लोगों को बनाना है। अब यहाँ ये दो हमें डाटा मिला हुआ है, एक समीकरण एक के लिए और एक समीकरण दो के लिए। इसी के आधार पर हम ग्राफ पेपर पे ग्राफ खींचेंगे। अब चूंकि ग्राफ पेपर यहाँ हम बड़े रूप में व्हाइट बोर्ड पे ही आप लोगों को ग्राफ खींच के बताते हैं, और जो कटान बिंदु होगा दोनों ग्राफ का, इसका जो निर्देशांक होगा तो वही इसका उत्तर होगा। तो आइए यहाँ पर इस कार्तीय तल में हम लोग ग्राफ खींचना सीखते हैं। आपको ग्राफ पेपर मिलेगा तो वहाँ एक्यूरेसी और भी बढ़ जाएगी, अर्थात बढ़िया से आप कर पाएंगे। यहाँ हम लोग ग्राफ खींचते हैं तो सबसे पहले समीकरण एक के लिए ये ग्राफ है, अर्थात बिंदु क्या होगा दो कॉमा आठ, पहले एक्स बाद में वाई, तो दो कॉमा आठ। यहाँ देखिए एक्स बराबर है दो और वाई बराबर क्या है आठ, तो यहाँ पर खींचेंगे हम तो ये बिंदु क्या हुआ, ये बिंदु हुआ दो कॉमा आठ। प्रत्येक बिंदु का इसमें नाम भी रख देंगे। अब दूसरा बिंदु है चार कॉमा छः, तो x बराबर है चार और y बराबर क्या है छः है, तो यहाँ पर चार कॉमा छः, यहाँ y बराबर छः है, x बराबर चार है, तो वही उसी तरह से लेंगे जैसे निर्देशांक ज्यामिति में हम लोग करते हैं। इधर हम लोग हम इधर छोटा छोटा हम इसलिए किए हैं क्योंकि इधर कम आवश्यकता है। तो यहाँ पर चलिए देखा जाए, ये दो बिंदु हो गया। अब तो हमें दो बिंदु प्राप्त हुआ, दो कॉमा आठ और चार कॉमा छः, ये पहले ग्राफ के लिए x प्लस वाई बराबर दस के लिए। तो इसके लिए हम एक लाइन मिला देंगे इस तरह से दो कॉमा, तो इस तरह से दो कॉमा आठ और चार कॉमा छः से मिलाकर एक यहाँ पर रेखा खींच लिया गया। ये x प्लस वाई बराबर क्या है दस है, ये x प्लस वाई बराबर दस, ये पहले समीकरण का। अब दूसरे समीकरण के लिए यहाँ x y है तो पहला बिंदु है पाँच कॉमा एक, अर्थात x बराबर पाँच y बराबर एक, तो यहाँ पाँच है और ये है एक। ग्राफ पेपर पे ये समस्या आपको नहीं आने वाली है क्योंकि ये लाइन दिया हुआ रहता है यहाँ। तो ये बिंदु एक मिला, ये पाँच कॉमा एक है, पाँच कॉमा एक। अब है दूसरा बिंदु दो कॉमा माइनस दो, एक्स बराबर है प्लस दो और y बराबर क्या है माइनस दो, तो ये नीचे आएगा यहाँ, यहाँ पर, तो ये है दो कॉमा माइनस दो। अब इस बिंदु को और इस बिंदु को मिलाएंगे और जो ये कटान बिंदु होगा यहाँ एक दूसरे को काटेंगे वही हल होगा। आइए देखते हैं कैसे। तो यहाँ ये दो कॉमा माइनस दो और पाँच कॉमा एक से मिलाने पर ये दूसरा समीकरण प्राप्त हुआ।
x माइनस वाई बराबर चार, ये दोनों समीकरण, एक समीकरण से ये, दूसरे समीकरण से ये। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि ये किसी एक बिंदु पे कट रहा है, तो ग्राफ पेपर में ये देख लेंगे कि ये किस लाइन पे, किस बिंदु पे पड़ रहा है। तो यहाँ हम देख सकते हैं यहाँ पर कि ये तीसरे y का तीसरा लाइन और x का सातवां लाइन, जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ जो निर्देशांक है तो पहले x निर्देशांक होता है सात और बाद में होता है तीन y निर्देशांक। तो यहाँ इस बिंदु का हल क्या हुआ, सात कॉमा तीन, अर्थात इस बिंदु का निर्देशांक क्या हुआ, सात कॉमा तीन हुआ। अब यहाँ पर ये सात कॉमा तीन है, हल बिंदु जो है उसी को कटान बिंदु के नाम से जानते हैं, और ये कटान बिंदु कितना आया है, सात कॉमा तीन। यहाँ स्पष्ट है ये कितना आया है, सात कॉमा तीन। अब जब सात कॉमा तीन आया है तो पहले x होता है, बाद में y होता है, तो x बराबर सात और y बराबर तीन। तो आइए यहाँ देख लेते हैं, ये x बराबर है सात, तो x को क्या माने हैं, लड़कियों की संख्या, तो लड़कियों की संख्या कितनी हो गई, सात हो गई, और y बराबर तीन आया है तो y क्या माने हैं, लड़कों की संख्या, तो लड़कों की संख्या क्या हो गया, तीन, और कुल कितने हैं, दस। इसका मतलब है कि हमारा हल बिल्कुल सही है। तो ग्राफीय विधि में जो कटान बिंदु होता है वही उसका हल होता है। और देख लेते हैं कि कटान बिंदु में क्या है, तो ये सब लाइन खींचा हुआ रहता है ग्राफ पेपर पे, तो ये सातवां लाइन है यहाँ से और ये तीसरा लाइन है, तो पहले x को रखते हैं सात और फिर बाद में y को तीन, तो इस तरह से x बराबर सात y बराबर तीन, ये हल हो गया। तो मुझे आशा है कि ये प्रश्न आपको बिल्कुल समझ में आया होगा, और अगर समझ में आ गया है तो इसी के आधार पे अन्य प्रश्न भी बनेंगे और सभी इसी तरह के सरल प्रश्न ही होते हैं। एक प्रश्न आप समझ गए और ग्राफ खींचना जान गए तो समझिए कि सारे प्रश्न आप हल कर लेंगे और पांच अंक आपके मुट्ठी में हो गया। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इसी तरह से जो भी चैप्टर वाइज लॉन्ग आंसर प्रश्न आता रहेगा, जैसे प्रमेय हो गया या हाइट एंड डिस्टेंस में हो गया, मैं सबको एक एक करके बताता चलूंगा, क्योंकि दीर्घ उत्तरीय बीस अंक के प्रश्न आते हैं, जो आठ प्रश्न पूछे जाते हैं, चार का जवाब देना होता है। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।